जय हिंद दोस्तों, WLPRS के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। एनवायरनमेंट एंड farming टॉपिक के ऊपर आज हमारे साथ है आनंद पत्की, जो बाम्बू नर्सरी डोंगरोली से बिलोंग करते हैं। महाराष्ट्र का सबसे बड़ा बाम्बू नर्सरी है ये। तो आज हम उनसे कुछ चीज़ें बाम्बू और bamboo farming के बारे में जानने वाले हैं। आनंद भाई, आपका WLPRS में स्वागत है।
Thank you.
एक्चुअली आप बहुत सालों से bamboo farming में हो। आ, कुछ लोग जो कुछ फार्मर्स है वो bamboo farming में इंटरेस्टेड है, तो उसके बारे में आ, कुछ आप मुझे डीपली जानकारी दीजिए।
जी हाँ, डेफिनेटली bamboo farming एक बहुत ही प्रॉफिटेबल farming जिसे कहा जा सकता है। पर उसमें कुछ मिसकंसेप्शंस ऐसे हैं कि bamboo farming as a agro forestry crop ये secondary source of income, actually उसे सेकेंडरी सोर्स ऑफ इनकम के में देखना चाहिए, ना कि उसको प्राइमरी सोर्स ऑफ इनकम में देखना चाहिए। आपका जो एग्जिस्टिंग एग्रीकल्चर प्रोड्यूस है उसके साथ में आप बाँस लगा के उससे चार पैसे अधिक कमा सकते हो। तो कई प्रकार के bamboo farming है। लोग आजकल बायोमास ओरिएंटेड farming के तरफ लोगों का झुकाव ज़्यादा है, क्योंकि उनको ऐसा दर्शाया गया है कि इसमें खूब सारा पैसा है, हालांकि ऐसा नहीं है। बायोमास ओरिएंटेड में आपको बहुत कम दाम मिलेगा और ये बायर डोमिनेंट मार्केट है, जिसमें बायर ने ऑलरेडी डिसाइड किया है रेट क्या होने वाला है बांस का। तो मैं तो सभी किसान भाइयों को ये कहना चाहूँगा कि आप बायोमास ओरिएंटेड farming के बजाय आप सौ बांस लगाने की जगह आप दस बांस लगाइए, जो आपको अच्छा खासा पैसा उसमें से कमा के दे। तो जिस जिसमें occupancy of land, agriculture land का भी एक विषय है। जो बायोमास ओरिएंटेड स्पीसीज होते हैं वो लैंड बहुत ज़्यादा ऑक्यूपाई करते हैं। कम से कम जो लैंड ऑक्यूपाई करने वाले स्पीसीज है, जो आपको सपोर्टिव इनकम, अच्छा सपोर्टिव इनकम दे पाए, ऐसी स्पीसीज का चुनाव करके बाम्बू प्लांटेशन किया जा सकता है।
अच्छा, मतलब आप ये कहना चाह रहे हैं कि जो लोग अभी बाम्बू प्लांटेशन को प्रायोरिटी देके फर्स्ट बिजनेस बना रहे या बनाना चाह रहे, तो उनके लिए ये प्रॉपर इनकम सोर्स है नहीं कि पूरी तरह के उस पर डिपेंड रहे। ये
नहीं, एक्चुअली में ऐसा है कि प्रायोरिटाइज अगर करना जाओगे तो फूड को ज़्यादा प्रायोरिटी देनी चाहिए। हालांकि आज के समय में ऐसा नहीं हो रहा है। जिस जो लैंड फूड ग्रेड लैंड है जिसमें अनाज उगा सकते हैं, उस जगह में हम अगर बाँस लगा देंगे तो अल्टीमेटली कभी किसी पॉइंट पे जाके सैचुरेशन ज़रूर आएगा कि फूड क्राइसिस आ जाएंगे। उससे बेहतर ये है कि जो आपका जगह का जो निकृष्ट दर्जा का जो एरिया होता है, हर हर खेती में ऐसा कुछ जगह होता है कि जिस जिसका वैल्यू ही कम है या उसमें ज़्यादा पत्थर या बहुत अच्छा ज़मीन नहीं है, ज़्यादा कुछ उसमें यील्ड नहीं आता, या तो फिर उसे छोटा सा कॉर्नर पीस है या लैंड है, उस एरिया में आप definitely secondary source of income को बांस के ऐसा लगा सकते हैं। पर जो फूड ग्रेड एग्रीकल्चर लैंड है उसे तो ऑक्यूपाई नहीं करना चाहिए बांस ने, पहली बात। और बायोमास ओरिएंटेड स्पीसीज की तरफ मेरा झुकाव तो वैसे भी कम ही है, क्योंकि मैं sustainable farming में बिलीव करता हूँ, मेरा विश्वास sustainable farming में है और लोगों को sustainable farming के लिए के और ज़्यादा प्रमोट करता हूँ।
मतलब आपका कहना है कि ये जो बाम्बू बिजनेस है ये सेकेंडरी इनकम सोर्स रहना चाहिए। तो इसके अंदर बाम्बू के जो फ़ायदे हैं या बाम्बू के एनवायरनमेंट के लिए बोलो या आपके हाउस यूज़ के लिए, इंडस्ट्रियल यूज़ के लिए क्या यूजेस है?
बाम्बू के कई सारे उपयोग है। वैसे तो जो पेटेंटेड बाम्बू के उपयोग है वो करीब करीब मेरे ख्याल से कुछ पंद्रह सौ यूजेस है जो ऑलरेडी पेटेंट हो चुके हैं। उनका उनमें भी एक क्लासिफिकेशन है कि इंडस्ट्रियल यूज़ का बाम्बू और ट्रेडिशनल यूज़ का बांस को, इनमें काफ़ी अंतर है कि मतलब इंडस्ट्रियल ओरिएंटेड जो स्पीसीज़ है वो अक्सर बायोमास ओरिएंटेड प्लांटेशन में देखी जाती है, और ट्रेडिशनल यूज़ में जो बाम्बू आ रहा है वो स्पीसीज़ कई सारी होती है और उनके प्रॉपर्टीज़ के वजह से उनको इस्तेमाल में लाया जाता है। जैसे कि मान लो कि किसी बांस के अंदर कंसिस्टेंसी ऑफ डायमीटर है, किसी बाम्बू के अंदर एडिबिलिटी एडिबल है और एडिबल यूज़ के लिए वो ज़्यादा पसंद किया जाता है। कोई बाम्बू होता है कि जिनका फ्लैटेंड हो सकता है, या कोई बाम्बू है कि जिससे फर्नीचर या बांस के घर बन सकते हैं। तो ऐसे कई सारे सेक्टर्स में बाम्बू यूज़ किया जाता है। तो हमें तो देखना यही है कि कौन से किसान को कौन सा बांस करना ज़रूरी है और कौन से बाम्बू प्लांटेशन में किसान को ज़्यादा से ज़्यादा मुनाफा होगा।
कुछ किसानों को जिस प्रकार आपने बताया कि बाम्बू के बहुत सारे फ़ायदे हैं या इंडस्ट्रियल यूज़ में भी आते हैं, बट कुछ किसानों को ऐसा है कि उसका मार्केट पता नहीं है। मतलब अगर किसी ने लगाया बाम्बू तो उसको मार्केट सोर्स क्या है, या वो अपना बाम्बू मार्केट तक कैसा ले जाए, वहाँ पे सेल कैसा करे, या उसके लिए कस्टमर कैसे अवेलेबल करवाए।
बाम्बू का मार्केट जो है वो कोल्हापुर या तो फिर फलटन फलटन में भी बाम्बू का काफ़ी व्यापार होता है। पुणे में भी बाम्बू का मार्केट है। पर अगर आपने मार्केट को ठीक तरीके से मतलब अच्छी तरीके से देखा तो इसमें आपको मिडिल मैन मिलेंगे, किसान कोई नहीं मिलेगा। बाँस की सबसे बड़ी यही खासियत है कि बाम्बू को बायर हमेशा लेने को आता है, फार्मर को मार्केट में नहीं जाना पड़ता। अगर आप ऐसे स्पीसीज लगाओगे जिसके लिए बायर खुद चल के आए तो ही आपका बाम्बू अच्छे दाम में बेचा जा सकता है। अब ये जो मार्केट्स जो है कोल्हापुर, पुणे और फलटन और कई सारे जगह बाम्बू के मार्केट्स हैं जिनमें व्यापारी वर्ग बाम्बू किसानों से कलेक्ट करके वहाँ पे बेचने के लिए लाते हैं। पर वो कौन सा बाँस वहाँ पे बेचते हैं जो जिस जिस मार्केट में ज़्यादा माल चलता है। मान लीजिए कि आपको कोई बिल्डिंग का कंस्ट्रक्शन करना है तो उसके लिए आपको परांती बांधनी पड़ेगी। तो परांती में जो लगता है बाँस वो स्ट्रिक्टस लगता है ज़्यादा करके, जो ज़्यादा वॉल थिकनेस का है, स्टर्डी है, स्ट्रॉन्ग है। पर इसके ड्रॉबैक्स ये है कि ये इसकी कटाई थोड़ी मुश्किल है, इसका सीधा आने का स्ट्रक्चर नहीं है। ये बाँस आपका खरीदार ज़रूर लेके जाएगा पर आपको अच्छा दाम नहीं देगा। पर यदि अगर आप कुछ स्पीशीज़ लगाते हो कि वो जो बिल्कुल सीधी आती है और जो फर्नीचर के लिए इस्तेमाल में आती है या तो बाम्बू के घर बनाने के लिए इस्तेमाल में आती है, तो आज नहीं तो कल बायर आपको ज़रूर ढूंढ लेगा and he will pay you the right price for it. तो अगर आप मार्केट के पीछे लग के अगर प्लांटेशन कर रहे हो तो आप तीस पैंतीस रुपए के ऊपर बाँस का वैल्यूएशन आपका नहीं जाने वाला है, क्योंकि ये चेन ऑलरेडी बैठ चुका है। बायर मिडिल मैन आएगा, फार्मर को अप्रोच करेगा, कुछ थोड़ा बहुत पैसा दे के पूरा प्लांटेशन की कटाई करेगा, फर्स्ट इंस्टॉलमेंट या सेकंड इंस्टॉलमेंट में पूरा पेमेंट क्लियर कर देगा। ये मार्केट में आगे लेके जाने के पहले वो अपने डेपो पे लेके जाके वहाँ पे सेग्रीगेशन करेगा, दो इंच का बाँस या दो इंच से ज़्यादा वाला बाँस उसको सेपरेट निकालेगा। मैच्योरिटी पहचान सकते हैं क्योंकि इतने दिनों से बाम्बू में काम कर रहे हैं तो देख के भी मैच्योरिटी पता चल जा सकती है, या तो फिर वो उंगली मार के भी आवाज़ के मदद से भी मैच्योरिटी को जज कर लेते हैं। मैच्योरिटी वाले को अच्छा रेट दे देगा, कच्चे वाले को कम रेट दे देगा। और उसे मार्केट में बेच देगा। अब इसमें देखने वाली बात यह है कि जो फार्मर ने जो दिया तो उसने थर्टी फाइव रुपीज़ फोर्टी रुपीज़ ये तो उसका स्ट्रेट रेट था। इसके ऊपर उसका मैच्योरिटी में ज़्यादा उसको पैसा भाव दिया गया ऐसा तो नहीं हुआ, पर ये जो मिडिल मैन था वो कमा कर लेके गया। वो क्यों गया? क्योंकि उस फार्मर का चुनाव ऐसी स्पीसीज के लिए था कि वो जल्दी से जल्दी बेची जाए। तो जल्दी से जल्दी जो चीज़ बेची जाती है तो उसमें मुनाफा भी बहुत ज़्यादा नहीं मिलने वाला है। तो अगर आप वेट करके रखोगे, मतलब होल्ड करके रखोगे अच्छे वाले मटेरियल को, तो आज नहीं तो कल आपका मटेरियल कोई ना कोई अच्छा बायर उठा भी लेगा। बात बहुत बार ऐसी भी होती है कि यदि अगर आप बाँस के घर बनाना चाह रहे हो तो आपको एक जगह पे बाम्बू का पूरा क्वांटिटी नहीं मिलता। मान लीजिए कि आपको एक हज़ार पोल्स लगने वाले और उस किसान के पास सिर्फ केवल 500 या 300 पोल्स है, तो उसे वो बायर को और दो फार्मर्स को ढूंढना पड़ेगा और वो क्वांटिटी फुलफिल करनी पड़ेगी, तभी वो बायर वो माल पूरा उठा पाएगा।
आपके हिसाब से बाम्बू के लिए अच्छा खासा मार्केट है, मतलब अगर फार्मर वो लेवल का प्रोडक्शन करता है या वो लेवल का बाम्बू अगर वो प्रोड्यूस करता है तो उसको अच्छा खासा मार्केट मिलेगा। इवन उसको मार्केट में जाने का ज़रूरत भी है नहीं, मार्केट ही चल के उसके तक आएगा। हालांकि इसके अंदर जैसा मैंने बताया कि अपना डिस्कशन का टॉपिक है एनवायरनमेंट और farming, तो बाम्बू एनवायरनमेंट के लिए किस हद तक हानिकारक नहीं है या एनवायरनमेंट के लिए किस हद तक पूरक है वो?
सबसे पहली और ज़रूरी बात, बाम्बू का जो कार्बन सिक्वेस्ट्रेशन लेवल है वो और कोई प्लांट से भी बहुत ज़्यादा है, क्योंकि कार्बन सिक्वेस्ट्रेशन लेवल एक्चुअली में जज किया जाता है वो प्लांट के लाइफ स्पैन और उसका प्रोडक्टिविटी यानी कि उसका घेर या उसका ऑक्यूपेंसी कितना बड़ा है उसके ऊपर कार्बन सिक्वेस्ट्रेशन लेवल्स का जजमेंट किया जाता है। तो पहली बात तो मैं यहाँ पे बता दूँ, तो अगर बाम्बू आपका है और आपने अगर ज़ीरो एज प्लांटेशन यानी कि नॉन एज प्लांटेशन चूज़ किया है तो बहुत कम स्पीसीज़ है जो 50 इयर्स के पहले फ्लावरिंग दे देती है, मतलब उनका 50 इयर्स से ज़्यादा का ही लाइफ स्पैन है। तो कम से कम प्लांटेशन होने के बाद वो एटलीस्ट 50 इयर्स या 50 इयर्स से ज़्यादा ही कार्बन सिक्वेस्ट्रेशन में हेल्प करने वाला है। आज की ज़रूरत कार्बन न्यू, न्यूट्रल या कार्बन निगेटिव तो हम हो नहीं पाएंगे, पर हम उसका प्रयास ज़रूर कर सकते हैं। सबसे ज़्यादा कार्बन स्टोरेज जो बाम्बू में होता है वो बाम्बू के राइजोम में, उनकी जड़ों में ज़्यादा से ज़्यादा कार्बन स्टोर होता है। दूसरा आपका ये सवाल था कि बाम्बू के डीमेरिट्स क्या है, तो बाम्बू का मोनोकल्चर तो नहीं होना चाहिए। मोनोकल्चर को प्रमोट करना बिल्कुल ही गलत होगा कि फूड ग्रेड लैंड में आप सिर्फ बाम्बू लगा रहे हो तो दैट इज़ नॉट पॉसिबल. आगे फूड क्राइसिस आएंगे यदि अगर ऐसे होते रहा। मोनोकल्चर में एक समय में पूरे बाम्बू प्लांटेशन को किसी वायरस से इन्फेक्ट होने की संभावनाएं भी होती है। फॉरेस्ट फायर का ख़तरा भी ज़्यादा रहता है यदि अगर आप मोनोकल्चर करते हो तो। बाम्बू का और एक निगेटिव पॉइंट ये है कि उसका गेस्टेशन पीरियड बहुत ज़्यादा है कि एटलीस्ट आपको अच्छा स्टेबल इनकम और अच्छा इनकम चाहिए जो आपके मेहनत के ऊपर जस्टिस करने वाला हो, तो आपको एटलीस्ट सिक्स ईयर तक आपको पेशेंस रखना होगा इनकम के लिए। सिक्स ईयर के बाद जो कटाई होगी वो हर साल होगी और इस तरीके से आप मैच्योर्ड बाम्बू पोल निकाल सकते हो जिनका वैल्यू बहुत ज़्यादा होगा मार्केट में। यदि अगर आप तीसरे साल में निकाल रहे हो तो उसका रेट बहुत ही कम मिलने वाला है। तो ये एक चीज़ उसमें है। Bamboo also helps in controlling soil, soil retention के भी काम में बहुत अच्छा आता है। आजकल बाम्बू के सॉइल इरोजन कंट्रोल पे भी काफ़ी प्रोत्साहित किया जा रहा है लोगों को का बाम्बू प्लांटेशन कीजिए आप, सॉइल इरोजन नहीं होगा। पर इसमें एक्चुअली ये बात है कि अगर आप सिर्फ फाइबरस रूट सिस्टम के बाम्बूज लगा रहे हो सॉइल इरोजन कंट्रोल करने के लिए, तो ये एक उसमें गलत बात है। आपको टैप रूट सिस्टम का प्लांट भी इसमें इंक्लूड करना होगा अगर आपको लैंडस्लाइड से किसी एरिया को बचाना है, क्योंकि टैप रूट सिस्टम वाला जो प्लांट है वो जगह को जगह के सतह को उसी जगह पे होल्ड करके रखेगा और फाइबरस रूट सिस्टम मिट्टी को ढहने नहीं देगी। तो दोनों का कॉम्बिनेशन होना ज़रूरी है। सॉइल इरोजन में भी बांस काफ़ी मददगार सा, साबित होता है। मैंने कुछ ऐसी जगह भी देखी है जहाँ पे काफ़ी सारे बोल्डर्स या तो स्मॉल बोल्डर्स का फॉर्मेशन है और थोड़ी बहुत मिट्टी है। ज़्यादा करके ऐसी जगह वेस्टर्न घाट के स्लोप्स पे है और इसमें आपको मेलेकोना बेसिफेरा नाम की एक बाम्बू की स्पीसीज़ है, वो बहुत ही मददगार साबित होगी।
आनंद जी, मतलब जिस हिसाब से आप बोल रहे हो तो एनवायरनमेंट के लिए वैसा ही हंड्रेड एंड वन परसेंट पूरक है, बट मोनोकल्चर अगर किया जा रहा है तो ही कहीं पर वो हानिकारक हो सकता है, मतलब वो वही फेज़ में। सेकेंडली, बाम्बू के जो फ़ायदे आपने बताए तो वो मार्केट के हिसाब से या जो अभी का रिक्वायरमेंट है उसके हिसाब से हंड्रेड एंड वन परसेंट बहुत अच्छे हैं, मार्केट भी उसके अकॉर्डिंगली बहुत अच्छा है। पर मुझे एक आ, सवाल आपसे जानना था कि बाम्बू के लिए पेस्टिसाइड्स यूज़ किए जा रहे हैं क्या? मतलब अभी जो farming के अंदर देखे जा रहे हैं कि पेस्टिसाइड्स बहुत हेवीली यूज़ किया जा रहा है अपने लाइफस्टाइल के अंदर, मतलब ह्यूमंस के लिए भी वो अच्छा नहीं है, इवन जो सॉइल है उसके लिए भी अच्छा नहीं है, तो ऐसा कुछ है क्या bamboo farming में?
वैसे तो बाम्बू में पेस्ट वैसे ही कम आते हैं, बहुत ना के बराबर ही है। और पेस्टिसाइड का उपयोग नहीं, पर केमिकल फर्टिलाइज़र्स का काफ़ी उपयोग देखा गया है बाम्बू प्लांटेशन में। हालांकि मेरा अनुभव ये है कि bamboo doesn't respond to any chemical fertilizer in first place. तो मैं मेरे खेत पे कम्प्लीटली बायो फर्टिलाइज़र्स के ऊपर डिपेंडेंट हूँ। बाम्बू में फंगस करीब करीब 400 टाइप की फंगस पाई जाती है। तो हम ट्राइकोडर्मा का इस्तेमाल बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से करते हैं। ट्राइकोडर्मा फंगस को दूर रखने में काफ़ी कारगर साबित हुआ है। और बायो फर्टिलाइज़र हमने पीएसबी नाम का ये बायो फर्टिलाइज़र है, जिसमें पोटेशियम सोल्यूबिंग बैक्टीरिया जिनको कहते हैं, ये बैक्टीरियाज का भी उपयोग हम करते हैं। एजिथोबैक्टर ये एक बायो फर्टिलाइज़र है, ये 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 सभी प्रकार के खाद में, यानी कि गोबर खाद या तो अगर आप बकरी की खाद ले रहे हो या घोड़े की खाद ले रहे हो, इस इनमें भी ये पाया जाता है नैसर्गिक तरीके से। पर हम ये खाद के साथ एजिथोबैक्टर भी यूज़ करते हैं, जो नाइट्रोजन फिक्सेशन में काफ़ी मदद करता है। हमने राइजोबियम का भी इस्तेमाल किया है, उसके भी रिजल्ट्स अच्छे रहे हैं हमारे लिए। तो वैसे तो हमने कभी केमिकल फर्टिलाइज़र्स को रिस्पॉन्ड करते हुए बाम्बू नहीं देखा, क्योंकि हम जब भी कोई प्रयोग करते हैं तो एक केमिकल फर्टिलाइज़र और एक बिल्कुल ही फर्टिलाइज़र कुछ नहीं दिया है और एक बायो फर्टिलाइज़र दिया है, ऐसा करके हमने ये भी करके देखा है। लगभग तीन चार साल के बाद एक बार जब बाम्बू कैनोपी डेवलप कर लेता है और सूरज की रोशनी को ज़मीन की सतह तक पहुँचने नहीं देता। ऐसी स्थिति होने के बाद आपको बायो फर्टिलाइजर्स का इंट्रोडक्शन भी कम अगर यदि करते हो तभी भी आपका चल जाता है, क्योंकि ज़मीन का जो टेम्परेचर है वो 35 डिग्री के बिलो रह जाता है। उसके कारण आपकी जो माइक्रोबल एक्टिविटी है ज़मीन के अंदर की, ये कंटिन्यू होती है। लीफ लीटर जो गिरता है उसके वजह से वो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स को फूड एबिलिटी होती है और टेम्परेचर कंट्रोल रहने के वजह से वहाँ पे उनको सरवाइव करने जैसा क्लाइमेट बना रहता है, तो उनका साइकिल चलते ही रहता है। It it is it is a huge process. Like कुछ बैक्टीरियाज मर रहे हैं तो कुछ रिप्रोड्यूस भी हो रहे हैं और कुछ मल्टीप्लाई भी हो रहे हैं, क्योंकि फूड एबिलिटी है और फेवरेबल कंडीशंस है।
आनंद जी, आपके हिसाब से बाम्बू के ऊपर पेस्ट होती ही नहीं, अगर है तो बहुत कम है, इस वजह से उसको पेस्टिसाइड्स यूज़ करने का इतना ज़रूरत नहीं पड़ता। पर जो भी कुछ पेस्टिसाइड्स आपके कहने के हिसाब से यूज़ कर रहे हैं तो वो किस हालात में और क्यों यूज़ कर रहे हैं?
देखिए, पेस्टिसाइड्स हमेशा यूज़ कहाँ होते हैं तो नर्सरी लेवल पे, जहाँ पे कांटेक्ट के वजह से ट्रांसमिशन हो रहा है, यानी कि नर्सरी में, नर्सरी लेवल के पौधे और आपका पूरा बैच का बैच जब खतरे में है तो ही मैंकोजेब, कार्बेंडाजाइन जैसे केमिकल पेस्टिसाइड्स यूज़ किए जाते हैं। हालांकि ये सिस्टमेटिक फंजीसाइड्स और पेस्टिसाइड्स है, इसलिए इनसे कोई ख़तरा वैसे नहीं है। जब मोनोकल्चर होता है, यानी कि 10 या 20 एकड़ 50 एकड़ बांस ही की खेती हो रही है, तब ज़्यादा पेस्टिसाइड यूज कर सकते हैं लोग, तब उसका इस्तेमाल ज़्यादा होगा, क्योंकि वहाँ पे मोनोकल्चर में हमेशा खतरा बना रहता है कि कोई एक पेस्ट बहुत ही डोमिनेंट स्टेट में चला जाए और वो पूरे प्लांटेशन को डिस्टर्ब करने लगे। यदि अगर आ, हमारे बाम्बू फार्म के बारे में पूछोगे तो हमारे यहाँ पे हम वैसे तो कोई पेस्टिसाइड यूज़ नहीं करते। हमारे यहाँ पे बस रेड पाम विवेल का खतरा है जो फेरोमोन ट्रैप से भी कंट्रोल में लाया जा सकता है। Over the period of time pheromone trap के अंदर आ, सिर्फ मेल्स अट्रैक्ट होते हैं और फीमेल जो होते हैं वो रिप्रोडक्टिव स्टेट में नहीं रहते, क्योंकि मेल की आ, संख्या जो है वो कम हो चुकी है और कुछ सालों के बाद आपके उस एरिया से ये पेस्ट निकल ही जाएगा। पर ये पेस्ट भी जो हार्म करता है तो ये पर्टिकुलर एक शूट को हार्म करेगा, पूरा बांस का क्लम्प आपका नहीं जाएगा इसमें। तो वैसे ही बांस में बहुत कम चांसेस है कि कोई पेस्ट इन्फेस्टेशन हो और पूरा आपका क्लम्प ख़राब हो जाए। एक मुझे अभी एक याद आ रहा है कि विचेस ब्रूम करके एक जो बीमारी है, बहुत ही घातक बीमारी है, ये अगर किसी बांस को लग जाए तो ये एक्चुअली पैथोजोन से इंट्रोड्यूस होती है। जब बारिश में आपके बाम्बू प्लांटेशन के आजू बाजू में जब घास बढ़ जाता है तो घास के ऊपर बीटल्स आते हैं, बीटल्स के ऊपर ये पैथोजोन्स रहते हैं। जब वही पैथोजोन वाला बीटल आपके बाँस के ऊपर बैठ जाएगा और वो पैथोजोन्स जब बाँस को इंट्रोड्यूस होंगे तो जिसको बनाना में बंची टॉप भी ये डिसीज़ को नाम है, बनाना में काफ़ी पाया जाता है, पर वो क्लम्प पूरा ख़राब हो जाता है अगर वो इन्फेस्टेशन हो जाए। अगर शुरुआत ही के टाइम पे अगर उसमें आप, आपके निदर्शन में आ जाए तो आपको उसको वो जड़ से निकालना है, वो इन्फेक्टेड पोल को, और उसे जला देना है। और उसके इस्तेमाल में आई हुई जो भी टूल्स है, मान लो कि आपने कुदल फावड़ा जो इस्तेमाल किया या जो कटिंग के लिए कटार यूज़ की, तो उनको स्टराइल करके लेना ये एक ज़रूरी बात है, क्योंकि वो इन्फेक्शन और किसी बाँस में ना फैले। तो ये एक पेस्ट ज़्यादा डेंजरस है, बाकी पेस्ट के कोई ख़ास पेस्ट है नहीं। बाम्बू में वैसे भी 400 टाइप के फंगस पाए जाते हैं, इतने फंगस के बारे में मैं भी तो नहीं जानता, इसलिए सिर्फ ट्राइकोडर्मा का इस्तेमाल करके हम इस सब चीज़ से बच सकते हैं। ट्राइकोडर्मा एक बायो फर्टिलाइज़र है और इससे एनवायरनमेंट को कोई हार्म नहीं। ट्राइकोडर्मा वैसे भी नेचर में पाया ही जाता है, बस इसका कल्चर बना के इसको फर्टिलाइज़र या तो फंजीसाइड के तौर पे भी इसको इस्तेमाल कर सकते हैं।
दोस्तों, आज आनंद जी ने हमें बाम्बू के बारे में बहुत सारी जानकारी दी है। एनवायरनमेंट के लिए उसके जो फ़ायदे तोटे हैं ये भी बताया है। सेकेंडली, इसे पेस्टिसाइड्स कम लगते हैं, उसके ऊपर जो पेस्ट है वो नेचुरल तरीके से भी कवर कर सकते हैं, उसको क्योर कर सकते हैं। आज यहाँ पे जो फार्मर्स है कि जो bamboo farming करना चाहते हैं उसके लिए भी इन्होंने जो जानकारी दी है वो हंड्रेड परसेंट उपयोगी है। सेकेंडली, आनंद भाई का खुद का एक चैनल है, मैं डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक आपको दूंगा। आप वहाँ पे जाके अगर बाम्बू के बारे में, बाम्बू के नर्सरी के बारे में, farming के बारे में अगर जानना चाह रहे हैं तो वहाँ पे आप उन चैनल पे जाके वो पूरा इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। आनंद जी, आपने वक्त निकाल के ये जो महत्वपूर्ण जानकारी हमें दी है, हमारे फार्मर्स को दी है, उसके लिए WLPRS family की तरफ से आपका धन्यवाद।
Thank you.